So hey guys, कैसे हो आप सब लोग, आज किस वीडियो में हम बिस्तारिद बात करेंगे डेटा कलेक्शन के बारे में Google हो जाए, Apple हो जाए, Facebook हो जाए, कोई भी और another company हो जाए हमसे कुछ न कुछ डेटा वो कलेक्ट करते ही है और हमारे फोन में जितनी भी डेटा है, वो सिर्फ हमसे related नहीं है हमारी जो friend circle है, जो family है, जो उन services को use भी नहीं करते हैं, उन से related भी है example के लिए Facebook, आपने एक बार अगर जो number से उसके through आप अपनी friend request भेजने की option को on कर देते हैं तो Facebook में वो सारी number save हो जाता है आप चाहो तो बाद में उन चीजों को देख सकते हो, उन numbers को दुबारा ले सकते हो तो ऐसे में बहुत सारी चीजे हैं, जो वो लोग use भी नहीं करते हैं उसके बावजूद भी उनकी कई सारी चीजे online पे, अलग-अलग domain पे publicly available हो जाता है Companies उन चीजों को ले सकता है ऐसे में सबसे बड़ा question निकल के आता है कि कैसे identify करें ये जो company है ये थोड़ा सा data ले रहा है, चलो ये ठीक है, इससे हमारी privacy को कुछ खास जादा नुकसान नहीं पहुचेगा ये मान सकते हैं और कौन से अजी companies है, जो हमारी data लेते हैं बहुत banker level पर जाके data collect कर रहा था, तो क्यों Google को ban नहीं किया गया, क्यों Facebook को ban नहीं किया गया, क्यों another जो game से उनको ban नहीं किया गया, वो भी तो permissions मांगते हैं, contact की, messages की और TikTok जो की है, वो भी तो permission मांगते हैं, जो camera वगरा इन सब चीज़ों की, तो वैसे में क्यों जो TikTok है उसी को ban किया गया, अलग-अलग application को ban नहीं किया गया आप अगर एक long discussion सुनना पसंद नहीं करते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए नहीं है, आप quit कर सकते हो, और आपको चीज़े अभी तक पसंद आ रहा है, जानने में interested हो, तो like की बटन को दबा दो यार आगे बाते और भी interesting हो जाएगी सबसे पहले हम समझ लेते हैं, Apple और Google, यह दोनों बड़े companies हैं, इनकी OSA और अलग-अलग platforms इन्हों नहीं create किये हैं, जिन पे millions पे लोग आज के समय पे अलग-अलग चीज़े करते हैं, चाहे अब बात करो इसी platform यानि YouTube की, या बात करो Google की, others जितने भी products हैं उनकी, तो वैस या problems है, यह समझ कैसे पाता है, कुछ चीजों के लिए feedback देते हैं, कुछ users जिससे Google को समझ में आता है, कुछ चीजों के लिए review का इस्तेमाल करता है, कुछ चीजों के लिए जो testing होते हैं, उसके थूपता लगता है, यह problems है, और कुछ ऐसी bugs होते हैं, जो आगे चलके problem बन जाते हैं, उसके वज़े से पता लग जाता है, तो वो चीज़ कर लेते हैं, लेकिन overall example के लिए Android and iOS, इन दोनों को आपस में भीडा दे, तो हम देख सकेंगे, कि Android में जितनी भी applications popular हुई, चाहे आप gesture की बात कर लो, या फिर camera अलग-अलग modules में लगने बाले filter application की बात कर लो या आप बात कर लो navigation buttons की, तो वैसे में हर एक another third party application जो भी popular हुआ है, गूगल ने उस चीज़ को adopt कर लिया अपने OS के अंदर, आज almost वो सारी चीज़े Android 10 में आपको मिल जाएगा, जो जो चीज़े पिछले time में आप एक application के थूँ इस्तेमाल करते थे, चाहे नई तरीके की या आप customization की बात करो, या फिर calling experience की बात करो, या फिर जो call आने पर सिर्फ एक toggle open होता है, उसकी बात करो, तो ये सभी चीज़े कैसे समझ में आता है, सभी चीज़े तो आप feedback दे के कोई नहीं बोलेगा, तो ऐसे में ये companies आपकी data को collect करते हैं, ये समझने के लिए कि actually जो problem ह वो कैसा है और उसको किस तरीके से fix करना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में सोचने के लिए, या फिर update version आपको देने के लिए, जो पिछले बाले से बहतर होगा, तो वो आपकी data को collect करते हैं, अब आ जाते हैं, जो third party applications होते हैं, या फिर जो websites होते हैं, अब आप Amazon की website website पे जाते हैं, आप अलग-अलग website flipkart हो सकता है, मिंत्रा हो सकता है, कोई भी website हो सकता है, वहाँ पे जाते हैं, तो एक permission मंगा जाता है, और कुछ-कुछ website ऐसा है, आप अगर permission नहीं दोगे, तो वो नहीं खुलेगा, वो permission क्या होता है, cookies का permission, अब cookies में actually रहता क्या है, जो cookies होता है, एक तरीके से वो आपकी browsing history होता है, और जिसके through वो company आपकी browsing history को ले लेते हैं, और देखते हैं कि पूरे दिन, पूरे महिने, पूरे साल, या फिर दो-चार घंटों में आपने क्या-क्या सर्च किया है, एक छोटा सा example ले लीजे, मुझे एक कटोरा खरीदना है, तो मैं एक बर Amazon पे गया, कटोरा सर्च किया, Flipcut पे गया, कटोरा सर्च किया, और अलग-अलग website पे कुछ comparison की, अब जब यहाँ पे third party अलग website आ रहा है, जिसको मैं cookies का permission दे रहा हूँ, तो वो मेरे जो cookies है, यानि जो browsing history है, उसके through यह समझ पा रहा है कि हाँ, इस विक्ती को सबसे पहले कटोरा दिखाओ, क्योंकि यह पिछले कुछ time से कटोरा ढून रहा है, अब आपने उस website से skip कर लिया, अब उनका tie-up है Facebook से, आप Facebook पे आ गए हो, कुछ friends के साथ बाते कर रहे हो, feed को scroll कर रहे हो, तो वहाँ पे advertisement आने लगेगी कटोरों की, हो सकता है उस company के ना आ क्योंकि Facebook में वो ad चल रहा है, और Facebook चाहेगा कि अपनी customer को अच्छा service देना, और अच्छा service देने के लिए वही चीज़े आपको दिखाने पड़ेंगी, जो कि आपको चाहिए, तो आपको इस समय पे क्या चाहिए, कटोरा, यानि Facebook ने और जो other websites है, जो चीज़े बेचते है यानि e-marketing websites, उन्होंने सभी ने आपकी data को इस्तेमाल करते हुए, वही चीज़े दिखाया आपको जो आपको चाहिए, इन चीज़ों में अगर किसी चीज़ का नुकसान है, तो सिर्फ आपके पैसों का, तो ये हो गए basic 2-3 type की spy जो आपके उपर हमेसा चलते रहते हैं, औ और जिनको आप easily handle कर लेते हो, इससे आपको कुछ जादा परेशानी होता भी नहीं है, अब आते हैं उन applications के और जो third party है, जो TikTok जैसे हैं, या फिर Hugo जैसे हैं, जो आपको वादा करते हैं, पैसे ले लो, कुछ तो ऐसे applications हैं, जो openly बोलते हैं, कि जुआ खेलो और उसके बदल हो, साथी साथ उसके पास gallery का access भी है, साथी साथ उसको message receive करने का भी access आपने दे रखा है, send करने का भी message आपने दे रखा है, क्योंकि कई बार होता है, जो video आप share करते हो, तो वहाँ पर option आता है, कि आप message के through भी कर सकते हो, Facebook, WhatsApp, किसी भी media के through कर सकते हो, तो आप उसको allow कर तो, यानि वो जो application है, वो हर एक चीज़ से data को भेज सकते हैं, receive कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है उसमें, आप microphone का access दे के रख दी हो, application ऐसा design किया गया है, कि 24 hours वो background में चलता रहे, तो वैसे में वो आपकी सारी बाते record कर रहा है, आपने camera का permission दे दिया है, क्या पता background म जो चीज़े हैं, वो record कर रहा है, तो ऐसे में वो सभी चीज़े एक अलग servers पे भेजी जा सकती है, अलग-अलग तरीके से, ऐसे में कई बार ऐसा होता है, कि जो format है, उसी format में भेज दिया जाता है, जिसके बज़े से आपकी phone की जो data है, वो low हो जाता है, और आपको समझ मे आ जाता है, और ऐसे ही कई सारी companies जो की है, पकड़े भी जाते हैं, जैसे आप example के लिए मालो कुछ समय पहले Facebook के उपर एक case आया था, जहां पर वो पकड़ा गया था, अपनी users की data बेचते हुए, तो ऐसे ही कई companies पकड़े जाते हैं, कुछ companies पकड़े नहीं जाते हैं, टिक तो ऐसे में Google में ऐसा एक bug था, जहां पर आप किसी जगे पर जाते हो, तो खुद बखुद वो पता लगा लेता था, आप कहां पर हो और उसकी rating मांगने लग जाता था, तो इसी के उपर भी बहुत जादा चर्चा हुआ था, तो ऐसे जो third party applications होते हैं, इन पर आपको विश बढ़ा हुआ है, उससे उन लोग को कुछ खास जादा interest है नहीं, या फिर उससे उनको कुछ पैसा मिलने वाला है नहीं, लेकिन ऐसी third party एक पता नहीं किसना develop किया उसको मिल जाए, तो ब्लैक में लिंग करके आप से पैसे ले सकता है, पता नहीं अलग अलग चीजों में य वैसे लोग अगर उसकी चक्कर में पढ़ जाए, जिनके हाथों में पावार है तो, तो आपको सेफ रहना है third party application से, जो pre-installed app आते हैं, उनको uninstall करने से आप इस चीज़ को start कर सकते हो, मैं उमिद करता हूँ cookies क्या होते हैं, companies द्वारा जो data collect किये जाते हैं, और third party applications data collect करते ह इन सभी की बीच में जितने भी difference थी, उनको मैंने आपको समझा दिया है, और basically जो last में मैंने बात की है, जो TikTok की example के लोग के बात की है, उसको कहा जाता है, transcoding media, यानि जो coding होता है data 0 से 1 तक, उसकी basis पे आपकी data को एक ऐसी server पे भेज दिया जाता है, जहां से company उसको collect कर सके, तो दोस्तो मैं समझता हूँ data related जितनी भी queries थी, data collection related वो सारी मैंने आपकी fulfill कर दी है, फिर भी कोई ऐसा point रहे गया है, जिसके बार में हमने बात नहीं किया है, तो आप हमें याद दिलाओ comment section में question पूछो, जिसका answer हम आपको जरूर देंगे, वीडियो अच्छा लगा होग तो वीडियो को dislike कीजिए, अगर subscribe करके रखे हैं, तो कोई शक नहीं unsubscribe कर सकते हैं, और अच्छा लगा है, subscribe करके नहीं रखा है, तो please subscribe कर लो यार, बहुत महनत करते हैं, फिर भी कुछ अच्छा खासा growth है नहीं, तो भीक कहो तो वही सही भीक ही मांग रहे हैं आपसे, आज पश्कुले इतना ही, हम मिलेंगे दुबारा, तब तक के लिए, गुड़ बाई